जय हिंद दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चौथे और आखिरी टेस्ट मैच के दूसरे दिन ऑस्ट्रेलिया पहले दिन की तरह ही भारत पर बहुत ही ज़्यादा हावी रही। आज उस्मान ख्वाजा का 150 प्लस का स्कोर देखने को मिला, उसके बाद cameron ग्रीन का शतक भी देखने को मिला। भारत की तरफ से अश्विन अन्ना ने अपना एक और पाँच विकेट का हॉल कंप्लीट किया और ये भी देखने को मिला और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चौथे टेस्ट के पहले इनिंग में छः विकेट्स लिए और भारत की तरफ से सबसे ज़्यादा सफल गेंदबाज Ravi Ashwin साबित हुए। ऑस्ट्रेलिया के कल के स्कोर के आगे से खेलना शुरू किया और पहले सेशन में कोई विकेट नहीं गिरने दिया और भारतीय गेंदबाजी जो कि बहुत ही ख़राब नज़र आ रही थी, भारतीय गेंदबाज विकेट को तरसते नजर आए। दूसरे दिन के पहले सेशन तक ऑस्ट्रेलिया ने 119 ओवर्स में तीन सौ सैंतालीस रन चार विकेट के नुकसान पर बनाए थे। उस्मान ख्वाजा ने पहले सेशन में ही अपना 150 प्लस कंप्लीट कर लिया। दूसरे सेशन में भारत को तीन सफलता मिली, जिसमें दो रविचंद्रन अश्विन को और एक अक्षर पटेल को सफलता हाथ लगी। अक्षर पटेल ने उस्मान ख्वाजा को 180 के व्यक्तिगत स्कोर पर वहां पर आउट कर दिया। तीसरे सेशन में अश्विन ने बाकी के तीन विकेट्स लेकर ऑस्ट्रेलिया को 480 के स्कोर पर रोक दिया। अगर बात करें यहां पर रविचंद्रन अश्विन की, तो उन्होंने अपना बत्तीसवां पाँच विकेट हॉल कंप्लीट किया, सैंतालीस दशमलव दो ओवर की गेंदबाजी करी, पंद्रह मेडन ओवर फेंका, इक्यानवे रन देकर के छः विकेट लिए। शमी की बात करें तो शमी ने इकतीस ओवर में तीन मेडन, एक सौ चौंतीस रन और दो विकेट। उसके अलावा रवि, रविंद्र जडेजा की बात करें तो पैंतीस ओवर की गेंदबाजी करी, पाँच मेडन ओवर, 89 रन्स और एक विकेट उनके हाथ लगी। अक्षर पटेल को एक सफलता हाथ लगी, श्रेयस अय्यर ने एक ओवर किया था, उमेश यादव विकेट लेस रहे थे। हेड की बात करें बत्तीस रन बनाए थे, ख्वाजा ने 180 रन बनाए, एलबीडब्ल्यू अक्षर पटेल ने उनको आउट किया। लाबुशाने ने तीन रन बनाए थे, अश्विन ने उनको बोल्ड किया था। स्टीव स्मिथ को रविंद्र जडेजा ने बोल्ड किया अड़तीस के स्कोर पर। हैंड्सकॉम्ब की बात करें तो शमी ने उनको सत्रह के स्कोर पर बोल्ड किया। cameron ग्रीन को रविचंद्रन अश्विन ने श्रीकर भरत के हाथों कैच आउट करवा के 114 के स्कोर पर उनको आउट किया। अक्षर पटेल ने कैच लिया था एलेक्स कैरी का अश्विन के गेंद पर। उसके अलावा स्टार्क को श्रेयस अय्यर ने कैच लिया अश्विन की गेंद पर। कोहली ने नाथन लियोन का कैच लिया अश्विन की गेंद पर। एलबीडब्ल्यू आउट किया था अश्विन ने मोर्फी को। और उसके अलावा इस तरीके से ऑस्ट्रेलिया 480 के स्कोर पर ऑल आउट हो गई एक सौ सड़सठ दशमलव दो ओवर्स में। भारतीय टीम की तरफ से रवि रोहित शर्मा और शुभमन गिल दोनों ओपनिंग करने के लिए आए और आज के खेल समाप्त होने तक 10 ओवर का खेल हुआ जिसमें 36 रन बने। रोहित शर्मा ने दो चौके के साथ 33 बॉल में 17 रन बनाए। उसके अलावा 27 बॉल में 18 रन बनाकर बैटिंग कर रहे हैं शुभमन गिल, जिन्होंने एक चौका एक छक्का लगाया। इसी तरह के खबरों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जय।